Hello everyone, welcome back to the channel. So आज हम डेज़ और Themes यहाँ पर रिवाइज़ करने वाले हैं, सारे January से लेकर अप्रैल तक जितने भी रहे हैं कंप्लीट देखेंगे। तो सबसे पहले शुरू करते हैं अप्रैल 2023 के Important Days और Themes के साथ में। शुरू पहला क्वेश्चन है, when is national Panchayati Raj day celebrated? National Panchayati Raj day बहुत इंपॉर्टेंट दिन है और इसे 24 अप्रैल को हर साल सेलिब्रेट किया जाता है। थीम इसकी है 2023 में sustainable panchayat, building healthy, water sufficient, clean and green villages. यहाँ पर हम पंचायती राज के बारे में कुछ बेसिक चीज़ें देख लेते हैं। सबसे पहले है कि ये एक संवैधानिक बॉडी है। आर्टिकल 243 से लेकर 243 ओ तक इनके बीच में प्रावधान किया गया है। ठीक है, अब क्या ये शुरुआत से संवैधानिक बॉडी थी? तो आंसर होगा नहीं। इन्हें अमेंडमेंट के ज़रिए संविधान का दर्जा दिया गया, संवैधानिक दर्जा दिया गया है। कौन सा अमेंडमेंट था? सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट 1992। इसके तहत संविधान में पार्ट 9 को ऐड किया गया और इस पार्ट 9 को टाइटल दिया गया द पंचायत्स। इस पार्ट के साथ में एक इलेवेंथ शेड्यूल भी इसमें ऐड किया गया आर्टिकल 243 जी के तहत, जो कि डील करता है 29 मैटर्स से जो कि रिलेटेड हैं पंचायत से। मतलब पंचायत को, पंचायत के वो सारे काम इसमें दिए गए हैं जिनके बारे में पंचायत प्रोविज़न बनाएगा और अपना पूरा शासन पंचायत चलाएंगी। ठीक है, तो कितने मैटर्स हैं इलेवेंथ शेड्यूल में? 29 मैटर्स हैं। फिर पंचायत से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट कमेटीज़ हैं। इनमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कमेटी है बलवंत राय मेहता और अशोक मेहता कमेटी। बलवंत राय मेहता कमेटी ने सजेस्ट किया था कि पंचायती राज सिस्टम जो है 3 टायर का होना चाहिए, 3 स्तरीय होना चाहिए। एक विलेज लेवल पर ग्राम पंचायत हो, सेकंड ब्लॉक लेवल पर पंचायत समिति हो और डिस्ट्रिक्ट लेवल पर ज़िला परिषद होनी चाहिए। ये किसने बोला था? बलवंत राय मेहता कमेटी ने। और इसी को हमारे संविधान में इन्हीं सिफारिशों को मान के यही वाला प्रोविज़न इसी को अपनाया गया है। ठीक है, बाकी अशोक मेहता कमेटी जो थी इसने 2 टायर पंचायती राज सिस्टम को सजेस्ट किया था, जिसमें एक डिस्ट्रिक्ट लेवल पर होगी ज़िला परिषद और बिलो इससे नीचे एक होगी मंडल पंचायत। इनके अलावा एल एम सिंघवी कमेटी भी थी, पर ये दोनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं जो आपको याद रखनी है। फिर हम देखें कि पहला ऐसा कौन सा राज्य है जहाँ पर पंचायत का गठन हुआ था, तो ये था, ये है हमारा राजस्थान का नागौर डिस्ट्रिक्ट। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं, क्वेश्चन है when is world malaria day celebrated? World malaria day इसको सेलिब्रेट किया जाता है 25 अप्रैल के दिन। थीम है इसकी time to deliver zero malaria, invest, innovate, implement. Malaria की बात करें तो ये होता है प्लाज्मोडियम पैरासाइट्स की वजह से, due to bite of female anopheles mosquito. India का एम कब तक का है मलेरिया को एलिमिनेट करने का? 2030 तक का है। इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको अच्छे से याद रखनी है।
When is civil services day celebrated? Civil service day इसको हर साल 21 अप्रैल के दिन सेलिब्रेट किया जाता है। क्यों इस दिन करते हैं? क्योंकि 21 अप्रैल 1947 इंडिया के पहले होम मिनिस्टर जो थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, उन्होंने, क्योंकि 1947 की बात करें तो आज़ादी के बाद पहली बार न्यूली अपॉइंटेड जो एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस ऑफिसर्स थे उन्हें एड्रेस किया था इस दिन हमारे पहले होम मिनिस्टर ने। ठीक है, तो इसी इसीलिए इस दिन हम मनाते हैं। थीम है 2023 की Viksit Bharat, empowering citizens and reaching the last mile. When is World Parkinson's Day celebrated? Parkinson's Day celebrate किया जाता है 11 अप्रैल के दिन। पार्किंसंस डिजीज़ जो है ये नर्वस सिस्टम डिसऑर्डर है जो कि ह्यूमन बॉडी के मूवमेंट को अफेक्ट करता है। When is National Maritime Day celebrated? ये दिन सेलिब्रेट किया जाता है 5 अप्रैल के दिन में। 5 अप्रैल को क्यों करते हैं? क्योंकि 5 अप्रैल 1999 इंडिया का पहला मर्चेंट वेसल जो है एस एस लॉयल्टी इसका नाम है, इसने अपनी जर्नी शुरू की थी मुंबई से लंदन के लिए। थीम इसकी क्या रखी गई है नेशनल मैरीटाइम डे की? Amrit Kaal in shipping. Utkal Diwas is celebrated in which state? Utkal Utkal Diwas या उत्कल डे जो है इसको सेलिब्रेट किया जाता है उड़ीसा में। और उत्कल से थोड़ा आपको समझ आ गया होगा, उड़ीसा के लिए ही ये शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। एक अप्रैल को ये होता है, डेट याद है, डेट इंपॉर्टेंट है, याद रखनी है। एक अप्रैल 1936 को उड़ीसा जो है बिहार से सेपरेट किया गया था और एक सेपरेट प्रोविंस के रूप में सामने आया था, इसीलिए ये दिन जो है उत्कल डे के रूप में मनाते हैं। When is Ambedkar Jayanti celebrated every year? Ambedkar Jayanti हर साल सेलिब्रेट की जाती है चौदह अप्रैल के दिन। और यहाँ पर हम देखें इनका पूरा नाम क्या था, doctor Bhimrao Ambedkar. One thirty second anniversary इनकी सेलिब्रेट की गई 2023 में। अब इनके बारे में फैक्ट देखें तो 14 अप्रैल 1891 इनका जन्म हुआ था मऊ एमपी में। फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के नाम से इन्हें जानते हैं। ये जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की ड्राफ्टिंग कमेटी थी उसके चेयरमैन थे। इन्होंने जो बुक्स लिखी हैं, ऐसे बहुत सारी बुक्स लिखी हैं, बहुत सारे जो ग्रुप्स थे उनका, बहुत सारे संगठन का गठन किया है, बनाया है उनको। उन्हीं में से एक फेमस बुक है the problem of the rupee, its origin and its solution, which led to creation of RBI. और इन्हें भारत रत्न भी मिल चुका है 1990 में, 1990 में भारत रत्न से बी आर अंबेडकर को सम्मानित किया गया था। When RBI foundation day is observed every year, तो ये हर साल एक अप्रैल के दिन ऑब्जर्व किया जाता है। आरबीआई की स्थापना एक अप्रैल 1935 को हुई थी। हेडक्वार्टर है मुंबई में। गवर्नर है शक्तिकांत दास और पहले गवर्नर थे आरबीआई के sir Osborne Smith.
यहाँ पर कुछ अदर देखें तो international day of mine awareness होता है चार अप्रैल को, वर्ल्ड हेल्थ डे सात अप्रैल को, थीम है इसकी health for all. World homeopathy day दस अप्रैल को, इसकी थीम है one health one family. Earth day होता है बाईस अप्रैल को, इसकी थीम है इन्वेस्ट इन आवर प्लैनेट. फिर है वर्ल्ड आर्ट डे, ये होता है पंद्रह अप्रैल को, on the birth anniversary of Leonardo da Vinci. फिर सेव द एलिफेंट डे सोलह अप्रैल को, थीम है इसकी safeguarding elephant habitats for a sustainable tomorrow. World heritage day अट्ठारह अप्रैल, इसकी थीम है हेरिटेज चेंजेस। और वर्ल्ड लिवर डे होता है उन्नीस अप्रैल को। लिवर जो है शरीर में लार्जेस्ट ग्लैंड है, लार्जेस्ट ग्रंथि है, ठीक है, लिवर। तो ये दिन कब मनाते हैं? उन्नीस अप्रैल के दिन। क्वेश्चन है when is Indian Army Day celebrated every year? Indian Army Day इसको हर साल पंद्रह जनवरी के दिन सेलिब्रेट किया जाता है। एक, ये इस्टेब्लिश कब हुआ था इंडियन आर्मी जो हम देखते हैं आज अपनी, ये इस्टेब्लिश हुई थी एक अप्रैल अठारह सौ पचानवे, एटीन नाइन्टी फाइव में अंडर ब्रिटिश रूल, ठीक है। पंद्रह जनवरी को क्यों हम सेलिब्रेट करते हैं? क्योंकि देखिए इंडियन आर्मी का फॉर्मेशन जो है ब्रिटिश रूल के समय हुआ था, है ना। तो एक इंडियन जिसने इसे संभाला था, एक इंडियन के हाथ में इसकी कमान कब आई थी इंडियन आर्मी की, वो आई थी फिफ्टींथ जैन 1949 को। आज़ादी के बाद पहले इंडियन लेफ्टिनेंट जनरल हमें देखने को मिले थे जो कि इंडियन फोर्स के हेड बने थे। कौन थे? के एम करियप्पा थे। तो इसीलिए पंद्रह जनवरी को हम मनाते हैं, ना कि एक अप्रैल को, ठीक है। इंडियन एयरफोर्स डे ये होता है आठ अक्टूबर और इंडियन नेवी डे ये होता है चार दिसंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है when is national voters day celebrated every year? तो ये जो दिन है हर साल पच्चीस जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। इस दिन क्यों? क्योंकि पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, नाइनटीन फिफ्टी को इलेक्शन कमीशन जो हमारा है उसको इस्टेब्लिश किया गया था, ठीक है। थीम दो हज़ार तेईस में रखी गई है nothing like voting, I vote for sure and I too vote for sure. <laughs> खैर इलेक्शन कमीशन हमने बात की पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ पचास स्थापना हुई, एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, यानी कि संविधान में इसके बारे में मेंशन किया गया है कि कितने मेंबर्स होंगे, क्या प्रोसीजर होगा, क्या क्या काम करेगा, ये सारी चीज़ें बताई गई हैं। और मेनली आर्टिकल टू थर्टी फोर जो है ये बात करता है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की। कंपोजिशन देखें तो तीन इलेक्शन कमिश्नर होते हैं, एक चीफ होते हैं और बाकी दो अदर होते हैं। अपॉइंट कौन करता है? प्रेसिडेंट। टेन्योर होता है इनका छः साल या फिर पैंसठ साल की उम्र तक। When was World Leprosy Day celebrated in 2023? 2023 में वर्ल्ड लेप्रोसी डे जो है इसको सेलिब्रेट किया गया उनतीस जनवरी को।
हम ये क्यों बोल रहे हैं कि 2030 में कब किया गया, क्योंकि सॉरी 2023 में कब किया गया, क्योंकि हर साल 29 जनवरी ही नहीं होता। कब होता है? लास्ट संडे ऑफ जनवरी को इसको सेलिब्रेट किया जाता है। ठीक है, theme 2022 act now and leprosy. Leprosy जो है एक कुष्ठ रोग भी इसको बोलते हैं ना, आपने देखा होगा, मतलब समझ गए होंगे, कुष्ठ रोग इसको बोलते हैं। बैक्टीरियल डिजीज़ है ये, और ये बैक्टीरियम कौन सा है जिसके कारण ये होता है, तो माइकोबैक्टीरियम लेप्रे जो है इसके कारण ये जो डिजीज़ है ये होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Parakram Diwas is celebrated on the birth anniversary of which freedom fighter. तो यहाँ पिक्चर में देखकर ही आप इसका आंसर लगा देंगे क्या है। सुभाष चंद्र बोस हैं जिनके बर्थडे पर हम सेलिब्रेट करते हैं पराक्रम दिवस के रूप में। पहला पराक्रम दिवस हमने रिसेंटली ही 2021 में 23 जनवरी 2021 को सेलिब्रेट किया, और 2023 की बात करें तो ये वन ट्वेंटी सिक्स्थ बर्थ एनिवर्सरी थी सुभाष चंद्र बोस की। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, when is national youth day celebrated every year. 12 January national youth day किसकी बर्थ एनिवर्सरी होती है? स्वामी विवेकानंद जी की होती है। थीम 2023 में इसकी रखी गई है विकसित युवा विकसित भारत, यानी कि developed youth developed India. Swami Vivekananda की बात कर लेते हैं, इंडियन फिलोसोफर थे ये। 12 जनवरी अठारह सौ तिरसठ, ट्वेल्थ ऑफ जनवरी 1863 कोलकाता में इनका जन्म हुआ था, और इन्होंने 1893 में एक शिकागो में parliament of the world's religions में पार्टिसिपेट किया था, और वहाँ पर एक बहुत ही फेमस स्पीच दी थी वहाँ पर हिंदुइज्म को लेकर। और it was the first time इस मेजर लेवल पर जब इन्होंने हिंदुइज्म को दुनिया के सामने इंट्रोड्यूस किया था। ठीक है, 1893, और जिसकी शुरुआत अपने भाषण की इन्होंने की थी brothers and sisters of America, इस तरह से शुरुआत की थी, जिसके लिए इतनी तालियां बजी थी कि तालियां बहुत देर तक बजती रही थी, रुकी ही नहीं थी। खैर, नेक्स्ट क्वेश्चन है, when is national startup day celebrated every year. National startup day हर साल इसको 16 जनवरी के दिन सेलिब्रेट करते हैं। 16 जनवरी 2016 स्टार्टअप इंडिया स्कीम जो है इसको लॉन्च किया गया था पीएम मोदी के द्वारा। ये दिन कब शुरू किया गया मनाना? 2022 में पीएम मोदी ने अनाउंस किया कि हम 16 जनवरी को as national startup day celebrate करेंगे। When is Pravasi Bharatiya Divas celebrated every year? तो अच्छे से याद है आप लोगों को, 9 जनवरी को होता है प्रवासी भारतीय दिवस। क्यों इस दिन होता है? क्योंकि 9 जनवरी 1915 महात्मा गांधी साउथ अफ्रीका से भारत लौटे थे, और इस बार हमने 2023 में सेवनटीन्थ प्रवासी भारतीय दिवस मनाया। वेरी इंपॉर्टेंट एडिशन ऑल्सो। ठीक है, इनॉग्रेट किसने किया? पीएम मोदी ने। कहाँ पर? इंदौर में। इंदौर कहाँ है? एमपी में है, मध्य प्रदेश में। थीम इसकी है diaspora reliable partners for India's progress in Amritkal.
When is World Braille Day celebrated every year? World Braille Day इसको हर साल चार जनवरी के दिन सेलिब्रेट करते हैं। लुइस ब्रेल जिन्होंने ब्रेल लैंग्वेज को इन्वेंट किया था, उनकी बर्थ एनिवर्सरी होती है इस दिन, ठीक है, तो इसीलिए चार जनवरी वर्ल्ड ब्रेल डे। यहाँ देखिए ग्लोबल फैमिली डे ये होता है एक जनवरी को। World day of war orphans छः जनवरी, वर्ल्ड हिंदी डे दस जनवरी, वर्ल्ड हिंदी कॉन्फ्रेंस ये दो हज़ार तेईस में कहाँ हुई? फिजी में हुई। National human trafficking awareness day ये होता है ग्यारह जनवरी को। नेशनल रोड सेफ्टी वीक ग्यारह से सत्रह जनवरी को सेलिब्रेट किया गया। थीम इसकी थी सड़क सुरक्षा जीवन रक्षा। Seventh arm armed forces veterans day चौदह जनवरी को। National disaster response force day उन्नीस जनवरी को। इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन चौबीस जनवरी, इसकी थीम है to invest in public, prioritise education. National girl child day होता है चौबीस जनवरी, स्टेब्लिश किया गया था by ministry of women and child development, 2008 में शुरू किया गया था इसको। हिमाचल प्रदेश ने सेलिब्रेट किया है fifty third statehood day on twenty fifth Jan और हिमाचल प्रदेश जो है देश का अट्ठारहवां स्टेट बना था 25 जनवरी 1971 को। उत्तर प्रदेश की बात करें तो इसका फाउंडेशन डे होता है 24 जनवरी को। इंटरनेशनल कस्टम्स डे 26 जनवरी, इंटरनेशनल होलोकॉस्ट रिमेम्बरेंस डे ये होता है 27 जनवरी को। फरवरी की बात कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है when is world wetlands day celebrated every year? तो 2 फरवरी के दिन वर्ल्ड वेटलैंड्स डे जो है इसको सेलिब्रेट करते हैं, क्योंकि 2 फरवरी के दिन 1971 में रामसर कन्वेंशन पर सिग्नेचर हुए थे। और रामसर कन्वेंशन क्या है? एक ऐसा कन्वेंशन है विश्व की कंट्रीज़ का जो वेटलैंड्स को कंजर्व करने के लिए देशों को एकजुट करता है। थीम 2023 आप सामने देख रहे हैं, वेटलैंड्स रिस्टोरेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है when is world cancer day celebrated? World cancer day हर, हर साल इसको 4 फरवरी के दिन सेलिब्रेट करते हैं। इसकी थीम रखी गई है close the care gap. World Unani day की बात करें, ये होता है 11 फरवरी on the birth anniversary of Hakim Ajmal Khan. Theme इसकी 2023 में है Unani medicine for public health. RBI का आरबीआई के द्वारा फाइनेंशियल लिटरेसी वीक सेलिब्रेट किया गया 13 से 17 फरवरी के बीच में और इसकी थीम थी good financial behaviour your saviour. International childhood cancer day 15 फरवरी होता है, इसकी थीम है बेटर सर्वाइवल। नेक्स्ट है world pangolin day, third Saturday of Feb ये सेलिब्रेट किया जाता है। पेंगोलिन की बात करें तो वर्ल्ड का मोस्ट ट्रैफिक्ड एनिमल ये है, ठीक है, तो इसी को सेव करने के लिए ये दिन सेलिब्रेट किया जाता है to spread awareness. World day of social justice 20 February, international mother language day 21 फरवरी, इसकी थीम है multilingual education a necessity to transform education. Arunachal Pradesh statehood day होता है 20 फरवरी को। सेंट्रल एक्साइज डे होता है 24 फरवरी।
नेक्स्ट है international day of human fraternity, ये है 4 फरवरी को। सेफर इंटरनेट डे होता है 7 फरवरी। वर्ल्ड पल्सेस डे 10 फरवरी 2023 में थीम है pulses for a sustainable future. World radio day 13 फरवरी, इसकी थीम क्या है? रेडियो एंड पीस। और 13 फरवरी को ही एक और दिन होता है नेशनल वुमेंस डे। क्यों मनाते हैं उस दिन? क्योंकि उस दिन बर्थ एनिवर्सरी होती है सरोजनी नायडू की। ग्लोबल टूरिज्म रेजिलियंस डे 17 फरवरी को। अब आते हैं मार्च पर, तो मार्च 2023 में इंपॉर्टेंट डे में पहला है हमारे पास when is world tuberculosis day observed. World TB day जो है 24 मार्च को ऑब्जर्व किया जाता है। ट्यूबरकुलोसिस जो है एक बैक्टीरियल डिजीज़ है जो कि मेनली लंग्स को अफेक्ट करती है और हमारा एम टीबी को ख़त्म करने का, एलिमिनेट करने का ये है 2025 तक का। और अगर हम देखें डब्ल्यू एच ओ का एम वो है 2030 तक का, ठीक है। वर्ल्ड टीबी डे 24 मार्च, 24 मार्च अठारह सौ बयासी को रॉबर्ट हुक ने डिस्कवर किया था बैक्टीरियम that cause tuberculosis, ठीक है। और थीम इसकी बात करें क्या है? Yes we can end TB. When is Shaheed Diwas observed every year in India? Shaheed Diwas हर साल 23 मार्च के दिन ऑब्जर्व किया जाता है। इस दिन क्यों किया जाता है? क्योंकि इस दिन हमने सेक्रीफाइस देखा था अपने ती-, तीन फ्रीडम फाइटर्स का, भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु। 23 मार्च 1931 इन तीनों को लाहौर जेल में, लाहौर कंस्पायरेसी केस में इनको ब्रिटिशर्स के द्वारा फांसी दे दी गई थी। तो इसी दिन को हम याद करते हैं। एक शहीद दिवस हम 30 जनवरी को भी ऑब्जर्व करते हैं, वो किस लिए? महात्मा गांधी की डेथ एनिवर्सरी के रूप में उसको। When is international day of happiness celebrated every year? तो ये जो दिन है हर साल 20 मार्च को सेलिब्रेट किया जाता है। थीम 2023 में है be mindful, be grateful, be kind. World happiness report की बात करें तो इंडिया की रैंक 126 आई है अभी रिसेंट में ही जो लॉन्च की गई थी। और वर्ल्ड की मोस्ट हैप्पीएस्ट कंट्रीज़ ये हैं फिनलैंड और Denmark. When is national science day celebrated every year? ये दिन हर साल 28 फरवरी को सेलिब्रेट करते हैं। ये कौन ये कौन है? सर सी वी रमन है। ये साइंटिस्ट एक थे इंडिया से। 28 फरवरी 1928 को इन्होंने रमन इफेक्ट जो है उसकी डिस्कवरी को पब्लिश किया था, ठीक है, जिसके लिए इन्हें नोबेल प्राइज़ भी 1930 में मिल चुका है और भारत रत्न उन्नीस सौ चौवन में इन्हें दिया गया था। तो नेशनल साइंस डे 28 फरवरी, थीम 2023 global science for global wellness. When is the international day of forest celebrated every year? ये दिन हर साल 21 मार्च को सेलिब्रेट किया जाता है। थीम है इसकी forest and health. When is world water day celebrated every year? ये जो दिन है हर साल 22 मार्च को सेलिब्रेट करते हैं हम। थीम है accelerating change. When is national vaccination day observed in India? National vaccination day इसको 16 मार्च के दिन ऑब्जर्व किया जाता है। 16 मार्च 1995 पहली बार ओरल पोलियो वैक्सीनेटेड ये जो वैक्सीन है ये इंडिया में हमें देखने को मिली थी, इसीलिए नेशनल वैक्सीनेशन डे 16 मार्च।
When is International Day to Combat Islamophobia celebrated? ये जो दिन है 15 मार्च के दिन हमें देखने को मिलता है, एवरी ईयर 15 मार्च, और स्टार्ट हुआ था 2022 में ही, लास्ट ईयर ही शुरू हुआ है। डिक्लेयर किसने किया है? यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली ने। When is World Wildlife Day celebrated every year? ये दिन जो है सेलिब्रेट किया जाता है 3 मार्च के दिन। थीम इसकी 2023 में रखी गई है partnerships for wildlife conservation. Fifth fifth Jan Aushadhi Diwas has been celebrated on. Jan Aushadhi Diwas इसको 7 मार्च के दिन सेलिब्रेट करते हैं। फिफ्थ था इस बार एडिशन इसका। थीम देखें तो जन औषधि सस्ती भी अच्छी भी सेलिब्रेट किया जाता है by Ministry of Health and Family Welfare और Pharmaceuticals and Medical Devices Bureau of India के द्वारा। When is International Women's Day celebrated every year? तो ये दिन तो पता ही आप सबको 8 मार्च को करते हैं सेलिब्रेट। और सेलिब्रेट किस लिए किया जाता है? To raise awareness about gender equality and women and empowerment. Theme 2023 की है Digit all innovation and technology for gender equality. Fifty fourth C I S F Raising Day 2023 observed on. ये जो दिन है ऑब्जर्व किया जाता है हर साल 10 मार्च के दिन C I S, C I S F का रेजिंग डे। 10 मार्च 1969 इसकी स्थापना हुई थी सी I S F की। सी I S F यानी कि Central Industrial Security Force, Ministry of Home Affairs के अंदर आता है और डायरेक्टर जनरल इस समय है Sheel Vardhan Singh. When is the World Meteorological Day celebrated? तो ये जो दिन है 23 मार्च के दिन सेलिब्रेट किया जाता है। थीम है इसकी the future of weather, climate and water across generation. Next देखें वर्ल्ड सिविल डिफेंस डे 1 मार्च को, जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे 1 मार्च को, इसकी थीम है सेव लाइफ्स डीक्रिमिनलाइज। फिर नेक्स्ट है नेशनल सेफ्टी डे 4 मार्च, इसकी थीम है our aim zero harm. World Obesity Day मोटापा डे जो है ये होता है 4 मार्च के दिन। अगला है इंटरनेशनल डे ऑफ वुमेन जजेस 10 मार्च को, वर्ल्ड कंज्यूमर राइट्स डे 15 मार्च, इंटरनेशनल डे ऑफ मैथमेटिक्स 14 मार्च को, थीम है इसकी मैथमेटिक्स फॉर एवरीवन। अब लास्ट में क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, when is Indian Army Day celebrated every year? Fourteenth Jan, fifteenth Jan, sixteenth Jan या फिर सेवनटीन्थ ऑफ जनवरी। इसी के साथ ये वीडियो का होता है अंत। Thank you so much watching. जय हिंद।